हेलो रिवान वेलकम टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल फार्मरोक्स के यूटूब एच्चू के चैनल में आपका स्वागत है आज की वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे कुछ इंपोर्टन्ट मेडिकल टर्मिनोलोजी के बारे में मतलब कि ऐसे मेडिकल टर्म्स कि जो अलग-अलग तरीके से यूज किया जाते है तो वो हम सीखेंगे ये वीडियो लेक्चर में और जानेंगे उनके मीनिंग्स के बारे में और सीखेंगे उनका डेटेल एक्स्प्लेनेशन तो एक्सपर्ट लेक्चर बायमर सर असिस्टम प्रॉफेसर एंड फा अगर आपके पास आइफॉन है तो एप स्टोर पर से भी उसको डाउनलोड कर सकते हैं तो सबसे पहले समझे जो मेडिकल टर्म है वो है मायोकाडियल इंफ्रेक्शन तो मायोकाडियल इंफ्रेक्शन का सिंपल मिनिंग बनता है हार्ट अटेक कि जब किसी परसन को हार्ट अ तो उसके लिए जो मेडिकल टर्म है that is मायोकाडियल इंफ्रेक्शन उसको स्ट में MI भी लिखा जाता है तो मायोकाडियल इंफ्रेक्शन मतलब की अब ब्लॉके जो ब्लॉड फ्लो तो दर हार्ट मسल्स कि हार्ट के जो मसल्स होते हैं वो डेमेज हो जाते हैं और यह खुझत है के ब्लॉड़ फ्लौ तू दजरु अगर श्मजिए कि किसी भी हमारे बॉरडी के जो और गन से उनके प्रॉपल फंक्शन के लिए उनके हेल्धिनेज के लिए जरूरी है अच्छे से ब्लॉड सप्लाइ अब जब आपके हार्ट के मसल्स को ही ब्लॉड सप्लाइ न इन्हें मायोकार्डियल इन्फरेक्शन और एम आइंड कॉमनली कॉल ए हार्ट अटेक तो सिंपल लेंग्वेज में हम उसके हार्ट अटेक कहते हैं और वह होने का जो रीजन है कि कम्पलीट ऑप्स्ट्रक्शन ऑप्स्ट्रक्शन मतलब की ब्लॉक हो जाना तो कम्पलीटली जब आपके कोरोनरी आर्टरीज ब्लॉक हो जाती तो जो उसके करण क्या होता है जो ब्लॉड सपला है वो अच्छे से नहीं होता आपके हार्ट को और उसके करण जो हार्ट के जो मसल से वो दिरे दिरे डेमेज होती है और उनके करण जो है वो परसन को हार्ट अटेक आता ह तो infraction means the date of an area of tissue because of interrupted blood supply तो myocardial मतलब की heart और infraction मतलब की death of an area of a tissue कि myo plus cardial infraction का मतलब यही होता है कि simple heart attack और उसका reason हमने जान लिया कि जो obstructions हो जाता है जिसके करन जो blood supply जो है वो अच्छे से नहीं मिलता वो tissues को muscles होगे राको जिसके करन जो condition produce होती है उसको medical terms में कहा जाता है myocardial infraction तो यह था first term second term है हमारा वो है glucoma तो glucoma मतलब क्या तो glucoma जो है वो eye related disease हम कह सकते है तो glucoma में actually होता क्या है तो जो optic nerve होती है तो वो हो जाती है damage और जिसके करन क्या होता है जो vision के उपर काफी असर पड़ता है कि यह diagram में देखे कि damage to the optic nerve अब यह optic nerve damage क्यों होती है तो यह optic nerve damage के लिए जो responsible है वो है intraocular pressure का increase होना मतलब कि आखों के अंदर जो pressure होता है वो increase होता है कि high pressure in your eyes आपके eyes के अंदर pressure increase होने के कारण क्या हो जाते है optic nerve की जो पीछे के portion में है वो हो जाती है damage यहाँ पे diagram में देखे कि पीछे की और आई यह optic nerve जो है वो excessive intraocular pressure के कारण damage होती है अब आपके mind में यह सवाल होगा कि normal eye pressure कितना होता है तो normal होता है 10 से लेकर 20 mm mercury जो unit में measure होता है उतना pressure होता है normal बट वो pressure increase होगा कि 10 से लेकर 21 जो है वो normal है अब उससे increase हो जाता है pressure लाइक समझे किसी परसन का 25 हो जाता है 30 हो जाता है 40 जितना pressure हो जाता है तो पीछे के और रही जो optic nerve से वो damage होती है और जिसके करण जो condition produce होती है उसको हम कहते हैं glucoma और glucoma is the one of the most leading cause of blindness for people over the age 60 60 years की age के जो उपर के जो patients होते हैं उनके अंदर ये glucoma जो है वो कई बार common बनता है blindness के लिए कि ये क्रीजन बन जाता है ऐसे लोगों के लिए कि जिनकी ओज 60 से अबव है और regularly समझो कि health care आप नहीं करते health check-up नहीं करवाते तो उसके करण ये complication जो होर सकता है about the glucoma तो glucoma को हिंदी के अंदर काला मोतिया भी कहते हैं कि जो damage करते हैं आखों की optic nerves को और optic nerve हमें पता है कि जो vision के लिए responsible होती है तो अगर optic nerve ही damage हो जाएगी तो directly व्यक्ति के vision के उपर जो है वो असर पड़ता है तो देखने बंद हो जाता है या फिर partial हो जाता है कम हो जाता है देखने का तो ये सब complications होते है glucoma के अंदर तीसरा important जो term है that is myopia myopia क्या है तो myopia मतलब की simple हम देखे तो myopia के अंदर व्यक्ति को नजदीक का जो है वो clear दिखता है नियर जो site that is a clear बट जब उसको दूर का देखना है तो वो उसको blur दिखेगा ये दिखिए कि नियर जो site है आपकी that is a clear बट जब आपको दूर का देखना है तो वो आपको clear नहीं दिखता तो नियर sightedness जिसको कहा जाता है is a common vision condition in which you can see the objects near to you clearly but objects further away are blurry मतलब कि जो दूर है आपसे objects वो आपको blur दिखते है और नजदिक का जो है वो काफे clear दिखता है तो it occurs when the shape of your eye goes light rays to blend incorrectly and focusing image in front of your retina instead of on your retina मतलब कि usually जो normal vision होती है उसमें ये देखो light कहाँ पर focus हो रही है lens के through directly retina के उपर ये वाली जगा पे जबकि myopia में क्या हुआ है retina के उपर ये light पढ़ने के जगा ये आगे की और पढ़ रही है तो myopic vision में क्या हो रही है कि retina के उपर अच्छे से जो focus होना चाहिए focusing images in front of retina but यहाँ पर क्या हो रहा है instead of your retina उसके आगी की और यहाँ पर images जो है वो क्यों focus हो रहे है और ये condition को medical terms में कहते है myopia की नजदिक का आपको clear दिखता है but दूर का जो है वो blood दिखता है और उसका reason की ये images का जो focusing है वो ये retina के उपर करने के जगा आया जो है वो काफी आगे होता है एक और term फे that is leukemia leukemia मतलब की blood cancer simple जो blood related जो cells होते है RBC, WBC, platelets उनके अंदर जो damage होता है cancerous normal cell जो cancerous form में convert हो जाते है तो वो है cancer बट जब आपके blood cell cancerous cell में convert होते है तो वो जो cancer का type है उसको कहा जाता है leukemia leukemia is a cancer which start in blood forming tissue usually in the bone marrow तो ये cancer जो है वो bone marrow के अंदर सबसे पहले start होता है और धीरे धीरे जो production हाउस है जो हम कहते है blood cells का production कहाँ पे होता है तो bone marrow में होता है जाहे वो white blood cell है platelets है या फिर RBC तो blood forming tissue को ही जब cancer होता है तो वो जो नए cell produce करेगे वो भी cancerous cell ही होंगे तो it leads to the over production of abnormal white blood cell the part of the immune system which defend the body against the infection अब यहाँ पे क्या होता है कि जो blood cells और उसमें भी जो white blood cell है वो हमें पता कि immunity हमें देते है और वो ही abnormal produce होंगे तो automatically person की जो immunity के उपर फरक पड़ेगा तो यह था leukemia simply उसको आप समझ सकते है as a blood cancer और normal जो blood cells होते है वो cancerous blood cell के अंदर convert होते हैं तो यह point आप याद रख सकते हैं कि normal जो blood cell है वो convert हो जाते है cancerous cell के अंदर cancerous cell और जिसके करण उनको जो है हम cancerous blood cells कहे सकते हैं या फिर blood cancers की condition कहे सकते हैं because यहाँ पे जो cancerous cell में कौन convert होता है तो हमारे usually blood cells अब दूसरे एक important term है that is hypertension तो कई बार यह term हम सुनते हैं कि hypertension हुआ है या फिर HPT ऐसा भी कई जगा पे आप देख से कि hypertension तो what is hypertension तो hypertension मतलब कि high blood pressure कि जो मैं पता है कि in a medical terms problem of high blood pressure is called hypertension it is also known as a high blood pressure HBPB उसको कहा जाता है तो सबसे पहले hypertension के definition को समझने से पहले आपको पता होना चाहिए कि normal blood pressure कितना है तो normal blood pressure यहाँ पे देखो यह chart के अंदर कि usually 120 systolic को consider किया जाता है और diastolic जो है वो समझो कि हम consider करते है 80 तो 120 80 जितना या फिर उसके थोड़ा नीचे जितना blood pressure है तो that is called a normal blood pressure तो यह normal blood pressure 120 80 कहते हैं बट उससे समझो कि high होता है कि लाइक देखो green color का जो portion है वहाँ तक person का जो blood pressure है हम normal कह सकते because कि low blood pressure की definition यह है कि low blood pressure को 90 20 या फिर 60 उससे कम कहा जाता है कि systolic pressure जो है वापका 90 है और diastolic pressure जो है वो है 60 और उसका unit रहेगा mercury mm mercury unit के अंदर यह pressure measure किया जाता है तो low blood pressure 90 से 60 रहता है तो और normal rate जो है complete perfect that is 120 80 अब 60 से 80 के बीच में हम moderate कह सकते है as well as 120 से 90 के बीच में भी moderate condition कही जाएगी but जब किसी का blood pressure increase होता है 120 से उपर जाता है तो यहाँ पे दोखो pre hypertension के condition का chart कि systolic pressure 120 से increase होके 140 तक पहुचता है तो that is pre hypertension वही diastolic के अंदर जो 80 होना जाए उसके जगा diastolic भी होता है 90 second देखो आप कि high जो है कि stage 1 hypertension कि अब इसको completely stage 1 में कही सकते है तो वो 140 से 160 के बीच में जा रहा है systolic pressure वही diastolic आप देखो तो 90 से लेकर 110 के आसपास आपको देखने को मिलता है और जब stage 2 में पहुचता है ये condition तूसवक परसन का जो blood pressure है वो 160 से 190 या फिर उससे भी ज़्यादा और diastolic pressure उसका 110 से लेकर 100 से लेकर 120 और उससे भी ज़्यादा हो सकता है तो it is a long term medical condition in which the blood pressure in the arteries is persistently elevated and increase the blood pressure to normal to high कि normal जो 120-80 कहते है तो उससे काफी जो high होता है blood pressure that means say hypertension तो यहापे एक point के उपर आपको खास जो highlight करना जरूरी है that is a pressure in the arteries कि blood pressure के अदर कौन सा pressure measure किया जाते है तो that is a pressure in the artery और normal value आपको पता हो तो भी तो ही आप यह term को अच्छे से जो हो define कर सकते है इसका अच्छे से explain कर सकते है नेक्स रा जो next term है that is a arthritis arthritis मतलब कि joint inflammation कि जैसे rheumatoid arthritis का आपने नाम सुना होगा तो यह जो knee joint है आपका वहाँ पे जो inflammation होता है that is a arthritis तो arthritis is the swelling and tenderness of the one or more of your joint एक या एक से ज्यादा joints का swelling होता है tenderness होता है that is called a arthritis and the main symptom of arthritis are pain and stiffness which typically worsen with age कि जब आपको walking करना है activity को रूटीन करने तो उस वक्त आपको काफी pain होता है आपके यह joints के अंदर और वहाँ का उसमें भी जो synovial joints होते हैं usually कि यह वाले joint है तो यहाँ पे आप देखो कि जो redness वाला जो portion है वो सब वहाँ पे inflammation हुआ है and bond भी काफी damage हुए आपको देखने को मिल सकते हैं तो the most common type of arthritis are osteoarthritis and rheumatoid arthritis तो सबसे ज़्यादा लोगों को osteoarthritis होते हैं और दूसरा rheumatoid arthritis तो यह दो खास याद रखें एक्जाम्पल उसके और joint pain खास याद रखें कि joint inflammation, joint stiffness and joint pain कि वहाँ पे काफी जो आपके जोड अकड जाते हैं जो हम कहते हैं कि जोडों का दर्थ जो हम कहते हैं तो that is a arthritis फिर बात आती है यह टर्म कि कि what is anatomy and what is physiology तो anatomy is the branch of biology concerned with the study of the structure of organism and their parts अब आप देखो कि जब भी कोई anatomical study होती है anatomy तो कोई भी organ या फिर organ system है तो उसका आप क्या study करते हैं डिटेल में उसके structure को कि जब कोई भी structure कि लाग kidney तो kidney के आप डिटेल में anatomical study करेंगे तो उसके structure के अंदर कौन से अलग अलग parts है वो आप study करेंगे समझे कि eyes की anatomy study करते हैं तो आप study करेंगे कि उसके अलग अलग parts कौन से है जैसे कि eyes के अंदर आप देखते हैं को retina का portion आता है lens का portion आता है iris से sclera का portion है तो वो जो अलग अलग उसके structure की आप detail study करते हैं that means its anatomy उसी तरह से कोई भी brain का आप study करते हैं detail में के brain के अलग अलग कितने parts होते हैं वो parts कहां पर located है तो that is the anatomy तो anatomy जो usually हम कहते है इस a branch of biology biology का एक branch है कि जहां पर किसी भी organism की आप detail anatomical study करते हैं उसकी structure study करते हैं और कौन से अलग अलग parts है उसके अंदर so anatomy is the branch of natural science which deals with the structural organization of a living thing living thing is intestinal का structure कैसे है skeleton का structure कैसे है kidneys, liver, arteries, muscles कोई भी heart लेख लो lungs है, spleen है, bone marrow है, stomach है किसी भी body part जो है वो आपके या फिर internal organs से कोई body system है उसके detail study करते हैं उसके structural organization की उसको हम कहेंगे anatomy और physiology मतलब की how that organs और organ system work and their function in the body and how they work किस तरह से वो काम करते हैं उनका function क्या है कि लाइक eyes है तो उनका physiology क्या होई तो their physiology that is a vision कि वो हमें vision प्रोएड करती हम eyes की जो anatomical structure है उसके करण हम जो वो देख पाते है vision मिलती है तो that is a physiology उसी तरह से liver है तो metabolism का काम करता है heart है तो वो natural pump है वो pump करता है blood को अच्छे से तो इस तरह से anatomy and physiology के जो term से वो आप समझ सकते हैं फिर जो important that is a cataract cataract को हम हिंदी में मोतिया बिंद कहते है कि जो मोतिया जो मोतिया बिंद develop होता है आपके eyes के अंदर और उसमें भी affect करता है lens को cataract is a cloudy area in the lens of the eye that leads to decrease in vision अब हमें पता है कि जो lens है वो normal persons के अंदर completely clear होता है कि कोई भी disturbance वहाँ पर नहीं होता कि यह वाला समझा कि side से हम देखे तो यह normal lens है अब यही lens के अंदर समझा कि कोई cloudy material जो है वो feel हो जाता है कि like यह जो lens है उसके अंदर ऐसा कोई material जो है वो feel हो जाता है तो पहले complete वो transparent था अब उसके अंदर यह material होने के कारण उसके transparency जो है वो चली जाते जिसके करण आप डायाग्राम में देखे नॉर्मल में लोएंस जो transparent जिसके करण आप जो है वो proper black portion वहाँ पे देख सकते हैं जबकि वही पे जब cataract होता है तो milky white जिसाब substance वहाँ पे जमा होने के करण cloudy area वहाँ पे आपको देखने को मिलता है तो यह वाले diagram में देखो eyes with cataract तो यह जो पूरा portion है यह वाला कि जो आपको कैसा देख रहा है cloudy तो cloudy होने के करण क्या होता है कि directly vision जो है वह आपके decrease हो जाती है कि जो clear नहीं देखता person को and cataract often develops slowly and can affect the one or both पहले एक eyes को वह damage करता है समझो फिर दुसरी eyes में भी cataract develop होता है and symptom may include the faded colors blurry और double vision double vision भी देखने को मिल सकती है कई बार blur vision हो जाती है faded colors colors आपको अच्छे से clear नहीं दिखते hellos around the light light के समने आप देखे तो आपको जिसे hellos देखने को मिलेंगे crowns देखने को मिलेंगे light के आसपास trouble with bright light काफि bright light के अंदर आपको देखने में trouble होगी and trouble in seeing it night इवन रात को भी आपको देखने में काफिय डिफिकल्टी होती तो यह हम समने समझे कुछ important terms यह lecture के अंदर और भी terms सिखेंगे हम next lecture के अंदर तो जो lecture notes आपको Pharma Rocks की app उपर मिल जाएंगे कि जो affordable price के अंदर आपको मिले जा तो thank you for watching, join कर सकते हैं WhatsApp group, access कर सकते हैं study material को, test series को and also the video lecture तो एप के लिए आप Pharma Rocks की app डाउनलोड कर सकते हैं, link आपको description box के अंदर मिल जाएंगी, good luck and all the best